Good morning students of class 4 is your science subject. Today our topic is adaptation for animals. इससे पहले हम चेक पॉइंट्स भी करेंगे। चेक पॉइंट्स और इससे पहले वाली वीडियोस में हमने पढ़ा था कि एरियल एनिमल्स क्या होते हैं, आर्बोरियल एनिमल्स क्या होते हैं। डियर स्टूडेंट्स, I hope कि आप लोगों को अच्छे से पता हुआ होगा कि व्हाट्स दिस एनिमल्स आर. थोड़ा मैं इनको रिवाइज करूँगी। स्टूडेंट्स, आर्बोरियल एरियल एनिमल्स वो एनिमल्स होते हैं जो हवा में उड़ते हैं। उन एनिमल्स को हमने एरियल एनिमल्स हमने इनको रखा था। फॉर एग्जांपल इसमें बहुत सारे एनिमल्स हैं, जैसे कि बेड्स है, स्वेलन ये बाट है, गूस है, काइट है, है ना। ये सारे बर्ड्स जो है और स्वेलन बर्ड जो है वो भी आर्बोरियल सॉरी एरियल एनिमल्स में ही आते हैं। तो इन एनिमल्स इन एनिमल्स को किस में रखा है? एरियल एनिमल्स में रखा है, ठीक है। अब हम आर्बोरियल एनिमल्स की बात करेंगे तो आर्बोरियल एनिमल्स वो एनिमल्स होते हैं जो अपने वक्त जो है ज़्यादा वक्त कहाँ पे स्पेंड करते हैं, ट्रीज़ पे बैठ के करते हैं। तो these animals are called arboreal animals. For example अगर हमने इसमें एग्जाम्पल अगर हम लेंगे तो मॉन्कीज़ का एग्जाम्पल लिया था, ट्री लिजर्ड का लिया था, फ्लाइंग लिजर्ड का हमने लिया था, ठीक है, फ्लाइंग स्क्वायरल का हमने लिया था और बसम्स का हमने लिया था इसका इनमें एग्जाम्पल, ठीक है। तो ये आप लोगों को समझ में आया होगा। तो आज हम चेक पॉइंट्स करेंगे। चेक पॉइंट्स में है सर्कल द करेक्ट आंसर, जो सही आंसर है उसको हम लोगों को सर्कल करना है। फर्स्ट है polar bear, camels, deer live in cold areas. आप लोगों को इन तीन एनिमल्स में से बनाना बताना है कि कोल्ड एरियाज, कोल्ड ठंड जो इलाके में रहते हैं, उन तीनों में से कौन से एनिमल रहते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, हमने पढ़ा था कि पोलर बियर एक ऐसे एनिमल्स है जो पोलर्स, आप लोगों ने सुना होगा कि हिस्ट्री में आप लोगों ने ये भी पढ़ा होगा कि नॉर्थ पोल, साउथ पोल करके आप लोगों ने पढ़ा होगा। और आप लोगों ने ये भी वहाँ पे सुना होगा कि पोल्स की तरफ अगर हम जाएंगे तो वहाँ पे बहुत ठंड होता है। तो स्टूडेंट्स क्या है कि पोलर बियर उसी पोल्स पे ही रहते हैं, वो जहाँ पे बहुत ज़्यादा ठंड होता है। और हमने पोलर बियर के बारे में ये भी पढ़ा था कि इनकी स्किन के ऊपर जो है वो फ़र होता है, वही फ़र उनको उनकी बॉडी को वार्म रखते हैं और उस वो, वो ठंड से वो उस ठंड से मतलब बच जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर है पोलर बियर। पोलर बियर को आप लोगों को क्या करना है, सर्कल करना है। अब सेकंड है gills, lungs, air holes in fish help them to breathe in water. बोल रहे हैं कि मछली को पानी में सांस लेने के लिए इन तीनों में से कौन मदद करते हैं। देखिए स्टूडेंट्स, हमने पढ़ा था कि फ़िश और क्रैब जो है इनके अंदर एक ऑर्गन होता है गिल्स करके, ये गिल्स इनको पानी के अंदर सांस लेने में मदद करते हैं। तो स्टूडेंट्स, आप लोगों को गिल्स को क्या करना है, सर्कल करना है।
थर्ड है arboreal aerial aquatic animals live in the air. बोल रहे हैं कि आप लोगों को बताना है कि एनिमल्स जो हवा में उड़ते हैं उन एनिमल्स को के ग्रुप को हम क्या बोलते हैं। जैसे स्टूडेंट्स उनको हम क्या बोलते हैं? Arboreal. Arboreal animals, those animals they fly in the air, ठीक है। सॉरी स्टूडेंट्स, यहाँ पे आएगा एरियल एनिमल। हाँ, aerial animals are those animals they fly in the air. Aerial animal, arboreal animals को दो दोज एनिमल्स जो स्पेंड करते हैं most of most of their time on trees. Aquatic animals वो एनिमल्स हो गया जो uh, पानी में रहते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। तो आप लोगों को यहाँ पे कौन सा सर्कल करना है? एरियल को क्या करना है आप लोगों को? सर्कल करना है। हो गया। अब हम adaptations for food. Adaptations, as you know students की adaptations, what is adaptations? Adaptations एक ऐसी प्रोसेस होता है जिसमें प्लांट्स और एनिमल्स खुद को चेंज करते हैं सूट करने के लिए अपनी इन्वायरमेंट में, ठीक है। उस प्रोसेस को हमने एडप्टेशंस कहा था। तो यहाँ पे adaptations for food, adaptations for environment हमने पढ़ा है, एडप्टेशन फॉर फूड हम अभी पढ़ने जा रहे हैं। तो एडप्टेशन फूड के लिए, अपने फूड के लिए वो खुद को चेंज करना। हाँ, अब हम देखेंगे एनिमल्स ईट प्लांट्स और अदर एनिमल्स। एनिमल्स जानवर खाते हैं, प्लांट्स खाते हैं या पौधे खाते हैं और अदर एनिमल या और कुछ uh, और और अदर एनिमल और भी एनिमल्स खाते हैं, वो दूसरे एनिमल्स भी खाते हैं, ठीक है, उन एनिमल्स को भी खाते हैं। They can be classified into four groups according to the type of food they eat. बोल रहे हैं कि उस बेसिस पे, टाइप ऑफ फूड के बेसिस पे, जिस टाइप का वो खाना खाते हैं उस बेसिस पे एनिमल्स को क्लासिफाइड किया है फोर ग्रुप्स में, ठीक है। कितने ग्रुप्स है? Four groups. As you as you know students कि आप लोगों ने क्लास थर्ड में ये सारा आप लोगों ने पढ़ गया है। जैसे कि आप लोगों ने पढ़ा था कि herbivores animal, carnivores animals, omnivores animal, इसको यहाँ पे भी पढ़ना है फोर्थ में भी। लेकिन देखिए स्टूडेंट्स, थोड़ा सा यहाँ पे और एक ऐड हुआ है। आप लोगों ने इतना पढ़ा था हार्बीवोर्स, कार्निवोर्स, ऑमनीवोर्स, अब यहाँ पे एक एक और ऐड हुआ है पैरासाइट करके, ठीक है। तो आप लोगों को पैरासाइट भी यहाँ पे पढ़ना है। देखिए स्टूडेंट्स, आप लोगों को पता है कि हार्बीवोर्स क्या होते हैं। Herbivores plant eating animals are called herbivores. Plants खाने वाले, पौधे खाने वाले जानवर को हम किस में रखते हैं? हार्बी।